हेलो दोस्तों आज हम क्लास 10 का एक मैत करेंगे जो कि एस एस्टेटिक्स चैप्टर का है क्वेश्चन है मेरा फॉर दी फॉलोइंग डिस्टिबिशन क्लास 0 5 5 10 10 15 15 20 फ्रिकेंसी इतना इतना दिया वह तो इसको इस फॉर्म में लिक लिए क्लास फ्रिकेंसी और सी एफ निकालना किसे यह मतलब होता है क्यूमिलिटिव फ्रिकेंसी हमसे पूछ रहा था दा सम ओफ लोवर लिमिट अव द लिए जिरो से फाइब फ्रिकेंसी टेन सी एफ कैसे निकालते हैं फ्रिकेंसी लिख देते हैं पहले वाला फ्रिकेंसी जो है वो लिख दिए अब क्या करते हैं सकेंड फ्रिकेंसी और यह सी एफ दोनों का सम यानिकि 25 फिर यह वाला फ्रिकेंसी और इसका सम यह हो जाएगा 52 7 और 337 और इसका और इसका समोर सेवन और 57 और फिर इसका इसका समोर जागा 9766 66 एक बात याद रखिए कई इस टोटल का सम यानि कि 66 होगा का इसका लास्ट वाला जो होता है CF उसके बरावर होता है अगर बरावर नहीं है यह दोनों तो समझे कुछ गरवरी हुआ है calculation यह आ गिया अब frequency का average जैसे frequency 66 n by 2 होता है यानि कि frequency n जितना sum आया है sum of frequency by 2 करते हैं तो इससे जो आता है 33 अब यह देखते 33 इसमें से cf वाला में 33 किसके पहले आता है तो 33 यह 37 के पहले आता है और 25 के बाद आता है तो 37 के पहले आता है जस्ट पहले जो आएगा उसी के ओई यह अब इस class को हम मान लेंगे median class यह हो जाएगा मेरा median class median class इसको बोल देंगे अब median class निकल गया अब हमको क्या चीज़ निकालना है model class model class कैसे सिंपल है model class के लिए हम देखेंगे frequency सबसे ज़्यादे कौन सा frequency यह 20 है तो यह वाला class हो जाएगा मेरा model class और lower limit upper limit किसको बोलते है इसको lower limit इसको upper इसको lower इसको upper यह class का जो होता है उसका पहले वाला lower limit और बाद वाला upper limit तो इसका lower limit हो जाएगा 10 और इसका 15 तो यहां लिग देंगे पहले median class मेरा कोन आया 10 से 15 और मेरा model class आया model class आया मेरा 15 to 20 and now sum of lower limit sum of lower limit हो जाएगा मेरा 10 प्लस 15 यह हो जाएगा मेरा 25 और 25 मेरा इस दोनों lower limit का sum हो जाएगा इसी तरह बनाना था अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो का लाइक करें चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करने ज़न्य बाद झाल को